Hey guys, welcome back to my YouTube channel. और आज वीडियो हम बात करने वाले हैं कि Scientist kaise bane. अगर आपको भी साइंस सब्जेक्ट पसंद है और नए नए प्रयोग करने और नई खोजें करने का अरमान रहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स से Share भी करिएगा और चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को Subscribe भी करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आपको साइंस सब्जेक्ट पसंद है और आप नए नए प्रयोग करने और नई खोजें करने का अरमान रखते हैं और इन खोजों की मदद से आप समाज और देश के लिए कुछ बेहतर करना चाहते हैं तो आप Scientist यानी वैज्ञानिक बनने के बारे में सोच सकते हैं। ऐसे में वैज्ञानिक बनने से जुड़ी जानकारी भी आपके पास ज़रूरी होनी चाहिए। आज हम आपको बताते हैं कि Scientist बनने के लिए आपको क्या क्या करने की ज़रूरत होती है। तो चलिए आज जानते हैं वैज्ञानिक कैसे बना जाए, Scientist kaise bane. सबसे पहले अपने इंटरेस्ट के बारे में जानें। अगर आप वैज्ञानिक बनने के बारे में सोच रहे हैं तो सबसे पहले ये पता लगाइए कि आप क्यूरियस नेचर के हैं और आपको हर समस्या का हल ढूंढना अच्छा लगता है। क्या आप नए प्रयोगों और खोजों में रुचि रखते हैं और क्या आप डेडिकेशन के साथ हार्ड वर्क करने को तैयार हैं? इन सभी सवालों के जवाब जानने के बाद आपको स्पष्ट हो जाएगा कि आप Scientist बनना चाहते हैं या नहीं। आप जानते हैं कि Scientist बनने के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। सबसे पहला है, Scientist बनने के लिए आपका ट्वेल्थ क्लास साइंस स्ट्रीम से पास करना ज़रूरी है। दूसरा, इसके बाद आपको ग्रेजुएशन की डिग्री लेनी होगी, जिसके लिए आप बैचलर ऑफ साइंस बीई या बीटेक जैसी डिग्री ले सकते हैं। इसके लिए आपको ए आई ट्रिपल ई और I I T J E entrance exam देना होगा। इसके अलावा आप ऐसे इंस्टीट्यूट या कॉलेज से भी ग्रेजुएशन की डिग्री ले सकते हैं जो परसेंटेज बेस पर एडमिशन देते हों। तीसरा है, ग्रेजुएशन की डिग्री लेने के बाद आपको अपने सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री लेनी होगी, जो मास्टर ऑफ साइंस हो सकती है या एम ई एम टेक जैसी डिग्री हो सकती है। इसके लिए आपको गेट जैसे एंट्रेंस एग्जाम देने होंगे। आप चाहें तो ऐसे कॉलेज या यूनिवर्सिटी से भी एडमिशन ले सकते हैं जहां परसेंटेज के आधार पर एडमिशन मिलता हो। चौथा है, मास्टर डिग्री लेने के बाद आप चाहें तो पीएचडी और पोस्ट डॉक्टर डिग्री प्रोग्राम में एडमिशन ले सकते हैं। Scientist बनने के लिए आप ये एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हैं ताकि आपको अपने पसंदीदा इंस्टीट्यूट में Scientist के तौर पर जॉब मिल सके। पहला है ए आर एस या एन ई टी, दूसरा है I I S T, Indian Institute of Space Science and Technology entrance test, तीसरा है Scientist entrance test D R D O. अपनी क्वालिफिकेशन और स्किल्स के अनुसार एक Scientist के तौर पर आप इन इंस्टीट्यूट्स के अप्लाई कर सकते हैं। पहला है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इसरो, दूसरा है Bhabha atomic research centre B A R C, तीसरा है council of scientific and industrial research C S I R, चौथा है Aryabhatta observational science research institute यानी कि ए आर आई ई एस, पांचवा है Indian Institute of tropical meteorology यानी कि आई I T M. Scientist बनने के लिए आपके पास सही एजुकेशन तो होनी ही चाहिए, इसके अलावा आपका जुनून और जज्बा भी बहुत महत्व रखेगा।
इसलिए स्कूल लेवल से ही Scientist जैसी सोच और तैयारी शुरू कर दीजिए और अपना मनचाहा मुकाम पा लीजिए। उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और Scientist बनने के अरमान को पूरा करने में मददगार साबित होगी। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ Share भी करिएगा और चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को Subscribe भी करिएगा। चलिए मिलते हैं एक ऐसे नए मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।